आज के इस वीडियो में बात करते हैं ऐसे लोगों की समस्या जिनके हाथ, पेर, पूरी शरीर, सब थंडे मालूम पढ़ते हैं, हमेशा की तरह किसी भी होमियोपेथिक दवा का उप्योग करने से पहले यह जानना जरूरी होता है कि उसके लक्षन कौन-कौन से हैं, तो पहले हम बात करते हैं लक्षनों की उसके बाद बताएंगे, कैसे इसका उप्योग किया जाए, होमियोपेथिक दवा के लक्षन इस प्रकार है, एक, अतियंद तेज सरदर्द करता है, सरदर्द के साथ साथ मिचली और उल्टी भी प्रतीत होता है, सिर ठंडा भी लगता है, सिर क अल्ट्याग करने के बाद ऐसा लगता है कि पूरे शरीर ठंडा हो गई है और पेट में कुछ नहीं बचा है, चार, सिर से लेकर पेर तक ठंडापन प्रतीत होता है, पांच, अत्यदिक डायरिया और अत्यदिक वमिटिंग दोनों साथ साथ होती है, छे, बुखार होने पर भी शरीर ठंडा लगता है और चेहरे और माथे पर ठंडा पसीना होता है, अगर ऐसी समस्याएं किसी को भी हैं तो उसे हुमियोपेथिक की दवा, बेरेक्टरिम अलबम तीस पूटेंसी की चार बूम जीब पर सुबह शाम सेवन करें, जानकारी समझ में आई तो इस वीड धन्यवाद